की सीरीज में अभी हम लोग पढ़ रहे हैं पांडास। प्रीवियस वीडियो में हमने कॉन्केट फंक्शन देखा था, आज के वीडियो में हम देखेंगे मर्ज फंक्शन किस तरह से वर्क करता है, ठीक है ना। पहले हम बात करते हैं कि कॉन्केट में क्या हुआ था। तो मान लिया कि पहली हमारी जो डेटा फ्रेम है वो कुछ इस तरह से है, ठीक है, जिसमें नेम है, लास्ट नेम है, एज है, क्वालिफिकेशन है, ठीक है ना। इसके बाद में दूसरी हमारी जो डेटा फ्रेम है वो कुछ इस तरह से है, जिसमें भी क्या है, नेम है, लास्ट नेम है और क्या है, सिटी है, ठीक है। मतलब पहली वाली डेटा फ्रेम में किसी भी पर्सन की एज और क्वालिफिकेशन स्टोर्ड है, दूसरी वाली डेटा फ्रेम में उसकी सिटी स्टोर्ड है, ओके। यहाँ पर आप ध्यान देना, यहाँ पे क्या है, सोना शर्मा है, रेखा पुरोहित है, साहिल जैन है, रक्षित शर्मा है, ठीक है। अभी के लिए इस चीज को समझने के लिए हम एक काम करते हैं, इनके जो नेम सरनेम है सेम कर देते हैं। इसमें भी सोना शर्मा हम कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया है, यहाँ पे भी हमने कर दिया है सोना का जो सरनेम है वो हम क्या कर देते हैं, शर्मा कर देते हैं, ठीक है। अब आप पहले एक काम कीजिए, इस चीज को नोट कर लीजिए पूरे डेटा सेट को, ठीक है। हम ये चाहते हैं कि दोनों मिक्स हो जाएं, दोनों मिक्स हो जाए, इसका मतलब क्या है कि हमें name, last name, age, qualification, city, ये सब एक ही डेटा फ्रेम में क्या मिलना चाहिए, रिजल्ट मिलना चाहिए, ये हमारा एम है, ठीक है। जैसे कि हमें जनरली जरूरत पड़ती भी है एक जगह पे किसी, जैसे मैंने मूवी का एग्जाम्पल लिया था, एक जगह पे मूवी की जनरल डिटेल्स है, दूसरी जगह पे उसकी रेटिंग है, दोनों को मिक्स करना है तो हम कैसे मिक्स करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं कॉन्केट की हेल्प से इसको क्या कर रही हूँ, मर्ज कर रही हूँ, ठीक है। तो हम कॉन्केट हमने लगाया, इसको हम रन करके देखते हैं। अब कॉन्केट की हेल्प से अगर मैं मर्ज कर रही हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो डेटा है वो थोड़ा सा गलत आया है। साहिल और रक्षित के करस्पॉन्डिंग तो बिल्कुल सही हमें रिजल्ट मिला है, लेकिन सोना एंड रेखा के करस्पॉन्डिंग जो रिजल्ट है वो सही नहीं मिला है। उसका रीजन क्या है कि यहाँ पर मैंने उनको क्या लिख दिया है, आगे पीछे लिख दिया है, मतलब इस वाली में पहले सोना शर्मा है और यहाँ पर पहले रेखा पुरोहित है। इसीलिए क्योंकि यहाँ पे इंडाइसिस के बेसिस पर क्या होता है, हॉरिजॉन्टल कॉन्केटनेशन होता है, ठीक है। इसीलिए जीरो के साथ में जीरो को ही मर्ज किया गया है, कॉन्केट किया गया है, ओके, जीरो इंडेक्स वाले के साथ में। तो इसका सोल्यूशन मैंने क्या बताया था कि यहाँ पे आप इंडाइसिस बता दो, ओके, ये प्रीवियस वीडियो में आप जाके देख सकते हो। लेकिन इंडाइसिस बताना इज ऑल्सो नॉट प्रैक्टिकल. क्यों प्रैक्टिकल नहीं है? क्योंकि अगर हमारे डेटा सेट्स बड़े होते हैं, डेटा फ्रेम्स बड़ी होती है, तो उस केस में हर एक डेटा सेट का इंडेक्स बताना पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। तो इसके लिए एक सोल्यूशन है। क्या सोल्यूशन है? आप यहाँ पे क्या यूज करो, मर्ज का यूज करो। अब मर्ज जो होता है ना, वो जो इंडेक्स के बेसिस पे, जैसे कि हमने देखा था कि जीरो है तो वो जीरो को जीरो के साथ में ही कॉन्केट करेगा। तो मर्ज में ऐसा नहीं होता है, हमें बताना पड़ता है, हमें बताना पड़ता है कि हम किसके ऊपर हम मर्ज करना चाहते हैं, क्या ऐसी चीज है जो दोनों के बीच में कॉमन है। जैसे कि मूवीज वाला मैं बता रही हूँ, मूवी का नाम दोनों डेटा फ्रेम्स में कॉमन है, तो अगर इस वाले डेटा सेट में मूवी जो है मान लिया D D L J tenth number पे, इसमें फर्स्ट नंबर पे है, तो अब क्योंकि हम मूवी नेम के हिसाब से कर रहे हैं तो डीडीएलजे के साथ में उसका डीडीएलजे का ही रिकॉर्ड आएगा, चाहे वो इसमें फर्स्ट पे हो, उसमें टेंथ पे या हंड्रेड पे हो, ठीक है ना। तो जो कॉन्केटनेशन होगा ये थोड़ा सा ज्यादा क्या है, फ्लेक्सिबल है, मतलब यहाँ पे इसीलिए इसको मर्ज बोला जा रहा है। किसी कॉमन जो है, किसी कॉमन वैल्यू के हिसाब से क्या हो रहा है, मर्जिंग होती है मर्ज में, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या बताना पड़ेगा, एक पैरामीटर होता है ऑन, ओके, वो मुझे यहाँ पे स्पेसिफाई करना पड़ेगा। क्या लिख दूंगी, ऑन इज इक्वल्स टू, अब मुझे क्या देना है, नेम के अकॉर्डिंग देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया है, सिंगल कोट्स में एन ए एम ई लिख दिया है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि मर्ज होने के बाद रिजल्ट कुछ किस तरह से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मिस्टेक हो गई है, यहाँ पर मिसिंग वन रिक्वायर्ड पोजिशनल, यहाँ पे सॉरी, इसको मर्ज को हम सिंपली ऐसे नहीं कॉल करते हैं, इसको कुछ इस तरह से कॉल किया जाता है। इसको कॉल के लिए हमें ये जो है ये देना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, जो स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं वो देने की यहाँ पे हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा रिजल्ट किस तरह से आ रहा है। तो आप देख सकते हो कि हमारा रिजल्ट आ चुका है। देखो नेम है सोना, ठीक है, लास्ट नेम शर्मा ही आया है, ओके, रेखा पुरोहित ही आया है, ठीक है। तो अगर अब आप अगर नोट करके देखो तो बिल्कुल जो मर्जिंग हुई है वो बिल्कुल सही है। भले ही हमारा यहाँ पर सोना शर्मा है, इसके बाद यहाँ पर सेकंड में सोना शर्मा है, ठीक है, जिसकी जो सिटी है वो नीमच है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि सोना के साथ में शर्मा ही आया है, कुछ और नहीं आया है, ठीक है। इसी तरह से रेखा पुरोहित का डेटा आया है, उसके बाद साहिल जैन का डेटा आया है, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि ये जो लास्ट नेम कॉलम था वो दोनों के अंदर था, इसीलिए यहाँ पर एक्स और यहाँ पे वाई बता दिया गया, मतलब ये पहली डेटा फ्रेम के लिए और ये क्या है, दूसरी डेटा फ्रेम के लिए है हमारा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप अच्छी तरह से इस चीज को क्या कर सकते हो, नोट कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम एक चेंज और करते हैं, यहाँ पे हमारी मर्जिंग बिल्कुल सही हो चुकी है। अब हम एक यहाँ पे काम करते हैं कि मान लिया कि इस वाली डेटा फ्रेम में जो है वो सोना शर्मा नाम की है कोई, ठीक है। इस वाली डेटा फ्रेम में सोना का जो सरनेम है वो कुछ और हम रख लेते हैं, मान लिया कुछ भी रख देते हैं, एबीसी रख देते हैं, अभी मुझे सरनेम ध्यान नहीं आ रहा है तो एबीसी है, ठीक है। अब अगर मैं इनको क्या करती हूँ, इस चीज को रन करती हूँ, तो उस केस में आप देख सकते हो कि जो आपका डेटा है वो सही नहीं आया है। यहाँ पे सोना का सरनेम शर्मा है, ठीक है, और यहाँ पे लास्ट नेम क्या है, एबीसी है, ठीक है। जबकि हम क्या चाहते थे, हम कुछ ऐसा चाहते थे कि अगर यहाँ पर क्या है सोना शर्मा है, उसकी एज क्या है 27 है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या है बीई है, ठीक है। इस वाली डेटा फ्रेम में सोना शर्मा है ही नहीं, ठीक है, इस वाली फ्रेम में डेटा फ्रेम में सोना शर्मा है ही नहीं, मतलब उस वाली सोना शर्मा की सिटी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, ओके। इसी तरह से यहाँ पे सोना एबीसी है, ठीक है, यहाँ पर क्या है सोना एबीसी, लेकिन इस वाली डेटा फ्रेम में सोना एबीसी नहीं है, ओके। इसका मतलब क्या है कि हमारे पास सोना एबीसी की एज और क्वालिफिकेशन मिसिंग है, ठीक है। तो यही चीज तो हमें कॉन्केटनेट मर्ज करने के बाद भी दिखनी चाहिए, ओके। तो उस केस में हम क्या करेंगे, सिर्फ नेम के अकॉर्डिंग, मतलब यहाँ पे हमें ये ध्यान रखना है कि किसी पर्सन का नेम ही जो होता है उसकी की नहीं होती है, ठीक है, उसकी प्राइमरी की नहीं होती है, क्योंकि हो सकता है कि एक ही नाम के दो अलग अलग लोग हों। तो इसीलिए हम क्या बता रहे हैं यहाँ पे कि उसकी जो ऑन है, यहाँ पे हमें बोलना है कि एल नेम मतलब यहाँ पे हमें क्या लिख देना है? एल नेम लिख देना है। इसका मतलब ये है कि जो मर्जिंग की जाए वो क्या होनी चाहिए नेम और एल नेम के अकॉर्डिंग। जैसे मूवी की अगर हम बात करें तो देवदास जो मूवी थी वो किसी और ईयर में कोई नाइनटीन नाइनटीन में भी बनी थी, ठीक है, और मुझे ईयर एग्जैक्टली याद नहीं है। और देवदास जो दूसरी मूवी है वो टू थाउजेंड ईयर्स में भी बनी थी, वो टू थाउजेंड की किसी भी सीरीज में बनी होगी, ठीक है ना, तो उस ईयर में भी बनी थी, ठीक है। तो उस केस में हम जब मर्जिंग करें तो यहाँ पे मूवी नेम और साथ में ईयर भी प्रोवाइड कर दें, ठीक है, तभी हमें सही रिजल्ट मिलेगा, ओके, क्योंकि एक नाम की मूवीज अलग अलग बार भी बन चुकी हैं, अलग अलग ईयर्स में भी बन चुकी हैं, ठीक है। तो अब इसी तरह से अगर हम मर्ज करते हैं तो हमारा जो रिजल्ट है वो क्या आएगा, बिल्कुल सही आएगा। तो आप देख सकते हैं अब हमारा जो रिजल्ट आ रहा है वो क्या आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है। अब क्योंकि यहाँ पर हो ऐसा रहा है, यहाँ पे जो कॉमन है, यहाँ पर जो कॉमन चीजें हैं वही आ रही हैं। देखो सोना शर्मा की जो सिटी थी वो मिसिंग थी, मतलब वो दूसरी डेटा फ्रेम में नहीं थी, हटा दिया गया। और इसी तरह से सोना एबीसी पहली डेटा फ्रेम में नहीं थी, उसको भी हटा दिया गया है, ठीक है। तो जो कॉमन चीजें थी वही आ रही हैं। तो लेकिन नहीं, मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ, तो उसके लिए मुझे एक सोल्यूशन है मेरे पास, वो है हाउ इज इक्वल्स टू, यहाँ पर मैंने दे दिया है लेफ्ट दे दिया है। तो उस केस में अगर हम रिजल्ट देखें तो क्या आ रहा है, तो how is equals to left के कहने का मतलब ये है कि मेरी जो लेफ्ट वाली डेटा फ्रेम में है, देखो जो लेफ्ट वाली डेटा फ्रेम में चीजें हैं वो तो सारी आनी ही आनी चाहिए, ठीक है, भले ही राइट की मिस हो जाए। तो लेफ्ट वाली डेटा फ्रेम में सोना शर्मा है तो सोना शर्मा को यहाँ पे लाया गया, लेकिन उसकी सिटी तो हमारे पास थी ही नहीं, तो यहाँ पे एन ए एन रख दिया गया, ठीक है। एन ए एन का मीनिंग आपको पता ही है, मिसिंग डेटा है। लेकिन यही मैं हाउ इज इक्वल्स टू क्या दे देती हूँ, how is equals to right दे देती हूँ, तो उस केस में क्या होगा, राइट का सारा डेटा आएगा ही आएगा, भले ही लेफ्ट का ना आए। तो अब हम इसको रन करके देखते हैं, तो इसमें आप देख सकते हो कि जो राइट वाली डेटा फ्रेम थी उसका तो यहाँ पे सोना एबीसी था वो तो आया ही आया, अब भले उसकी एज और क्वालिफिकेशन हमारे पास नहीं है तो एन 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 आ चुका है। यही अगर हम यहाँ पे हाउ इज इक्वल्स टू क्या दे देते हैं, आउटर दे देते हैं, तो उस केस में हमारा जो आउटपुट है, रिजल्ट है, वो कुछ इस तरह से आएगा। लेफ्ट का डेटा भी आएगा, तो राइट में अगर वो चीजें नहीं है तो एन एन आ जाएगा, राइट वाले का डेटा भी आएगा। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो सोना शर्मा लेफ्ट वाली फ्रेम में था, ठीक है, लेकिन राइट में नहीं था, उसकी सिटी हमारे पास नहीं थी, तो एन एन आ गया। सोना एबीसी जो है राइट वाली फ्रेम में था लेकिन लेफ्ट वाली में नहीं था, मतलब ये जो क्वालिफिकेशन हमारे पास नहीं है, तो यहाँ पे क्या आ गया, एन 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 आ गया, लेकिन उसकी सिटी हमारे पास थी जो कि राइट वाली में थी। तो इसमें क्या आ रहे हैं, दोनों ही आ रहे हैं, ओके।